हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका फिर से हमारे चैनल पे। I hope कि आप सब अच्छे से होंगे। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम अपना RC में ऑनलाइन मोबाइल नंबर किस प्रकार से अपडेट या चेंज कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको अपने RC me mobile number change करने का complete process step by step दिखाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज, इसके लिए आपको अपने मोबाइल फोन या कंप्यूटर में क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है parivahan. जैसे आप इस चीज को सर्च करेंगे तो आपके सामने parivahan dot G O V dot in का एक वेबसाइट फर्स्ट में आ जाएगा। आपको जस्ट इस वाले वेबसाइट पे क्लिक कर देना है गाइस। जैसे आप क्लिक करेंगे तो parivahan सेवा के ऑफिशियल वेबसाइट पे आप रीडायरेक्ट इंटर हो जाएंगे। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप वहां से डायरेक्ट क्लिक करके यहाँ आ सकते हैं। गाइस, अगर आप अपने मोबाइल फोन से कर रहे हैं तो आप थ्री डॉट में जाके अपने मोबाइल फोन को डेस्कटॉप मोड में कर लेंगे। तो आप यहाँ ऊपर में देखेंगे तो आपको ऑनलाइन सर्विसेज का एक ऑप्शन दिखेगा, तो आपको जस्ट इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो उसके नीचे जस्ट आपको व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको जस्ट इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको अपने स्टेट का चयन कर लेना, आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पे गाइज लेफ्ट साइड में देखेंगे तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। आप यहाँ से आपको अपने स्टेट का जो आरटीओ ऑफिस है उसको सेलेक्ट कर लेना है। आपको यहाँ पे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। गाइज जैसे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स कुछ इस प्रकार से ओपन होकर चला आएगा। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे सर्विसेज दी गई है अलग अलग, तो आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना, प्रोसीड पे जस्ट क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे आपको ऑनलाइन सर्विसेज के पेज पे रीडायरेक्ट इंटर कर देगा। तो गाइज यहाँ पे आपको नीचे mobile number update का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आप यहाँ से भी जाके कर सकते हैं, या फिर आपको यहाँ पे सर्विसेज पे जाना है। सर्विसेज पे जाने के बाद गाइज आपको नीचे आ जाना है एडिशनल सर्विसेज पे। यहाँ पे देखेंगे तो update mobile number का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आप यहाँ से भी जा सकते हैं। तो जस्ट अभी हम इस पे क्लिक कर दिए। क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको सारे स्टेट का नेम दिख जाएगा and do you want to proceed का ऑप्शन आएगा, तो आपको यस करना है। तो यहाँ पे आपको व्हीकल का रजिस्ट्रेशन नंबर, मतलब अपने गाड़ी का नंबर जो है उसको यहाँ इंटर करना है। यहाँ पे आपको चेचिस नंबर इंटर करना है। चेचिस नंबर आपको अपने व्हीकल के चेचिस में लिखा दिख जाएगा, या फिर आपके RC में भी ये मौजूद होता है। उसके बाद इंजन नंबर यहाँ इंटर करेंगे तो इंजन नंबर आपको आपके RC में मिल जाएगा। उसके बाद गाइज आता है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन डेट। तो गाइज आपने जिस डेट में अपना व्हीकल लिया था, गाड़ी लिया था, उसका डेट यहाँ पे आपको इंटर करना है। ये डेट भी आपको RC में मिल जाएगा। उसके बाद गाइज आता है यहाँ पे registration fitness valid up to date. आपके पास जो गाड़ी है उसका जो फिटनेस वैलिड है वो कितना तक का है, तो ये चीज भी आपको आपके RC में मिल जाएगा कि फिटनेस का वैलिड कितना है। तो गाइज पूरा डिटेल्स फिल करने के बाद आपको यहाँ पे शो डिटेल्स का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको जस्ट इस पे क्लिक करना है। तो गाइज जैसे शो डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो आपका नेम, आपके फादर्स या हस्बैंड का नेम और आपका करंट डिटेल्स यहाँ पे पूरा शो कर जाएगा।
उसके नीचे देखेंगे तो आपका जो पुराना वाला मोबाइल नंबर जो अपडेट है वो यहाँ पे शो करेगा। तो गाइज अब आता है कि हम अपना मोबाइल नंबर न्यू अपडेट किस प्रकार से करेंगे। तो गाइज यहाँ पे आपको नीचे में आपको एक कॉलम दिखेगा न्यू मोबाइल नंबर का, तो आपको जस्ट यहाँ पे अपना जो न्यू वाला मोबाइल नंबर जिसको आप अपडेट करना चाहते हैं, अपने RC में लिंक करना चाहते हैं, वो यहाँ पे इंटर कर देंगे। इंटर करने के बाद गाइज आपको नीचे जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने अलर्ट का कुछ इस प्रकार का डायलॉग बॉक्स आएगा, OTP has been generated and send to your mobile number. आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया गया है, तो अभी हम यहाँ से जस्ट इसको कट कर देंगे। तो गाइज आपके न्यू मोबाइल नंबर पे जो ओटीपी आया है यहाँ पे, तो ओटीपी यहाँ इंटर कर देंगे। उसके बाद गाइज यहाँ पे सेव डिटेल्स का ऑप्शन दिख रहा है नीचे यहाँ पे, तो सेव डिटेल्स पे जस्ट क्लिक करेंगे तो डिटेल सेव का कुछ इस प्रकार का इंस्ट्रक्शन आ जाएगा। देख सकते हैं mobile number has been updated successfully का मैसेज आ गया। तो गाइज हमारे RC में न्यू mobile number update हो गया, लिंक हो गया है। I hope कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब।